हेलो फ्रेंड्स, स्वागात आपका एक बार फिर से अपने यूटूब चैनल आलेंवान 2.0 तो आज मैं फ्रेंड्स आपको बताने वाला हूँ कि असाइनमेंट कैसे बनाते हैं आप किसी भी कॉलेज में हों, किसी भी कोई भी डिगरी कर रहा हूँ चाहे बी ए कर रहा हूँ फ्रेंड्स, चाहे बी एसी कर रहा हूँ चाहे एमे कर रहा हूँ, चाहे आप मेसी कर रहा हूँ कुछ भी डिगरी कर रहा हूँ अगर फ्रेंड्स आपको असाइनमेंट बनाने का प्रोजेक्ट मिला है यानि आपको assignment बनाने हैं, या फिर आप friends आपको CC बनाने हैं, क्योंकि friends कुछ college हो में CC नाम से famous होते हैं ये, assignment और CC एक ही होते हैं friends, तो आज मैं आपको दोनों ही चीज़ें, बताने वाला हूँ, दोनों एक ही होते हैं friends, यानि कि assignment और CC एक ही होते हैं friends, तो आज मैं आपको assignment और CC किस प्रकार से बनाते हैं वो बताने वाला हूं ठीक है फ्रेंट्स तो शुरू करने इसले आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा फ्रेंट्स प्लीज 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 अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और स से इसके लिए फ्रेंट्स आप dau-tолжो तीन ओर फीलों के जरीरत होती है पहला यहीं लकडी की पैन के आप देखी सकते हैं वीडियो में उसके बाद फ्रेंट्स एह सकेल ओर उसके बाद फ्रेंट्स आपको यह आ Capture से कर लेना है ऑसड़िया को आपको क्या कर लेना है को ये इसको लेना है और इस लकड़ी की पैंस की सायता से और इसकेल की सायता से इस प्रकार की यह लाइन ही खीच लीनी है जिस प्रकार अपनी नोट बुक में होती है मैं आपको दिखाता हूँ मेरे पास कुछ खिची हुई रखी हुई है यह है फ्रेंट्स आप चाहें तो देख सकते हैं द्यान से यह है फ्रेंट्स हमारा A4 size का page जिस पर मैंने लकड़ी की pen से फ्रेंट्स यह कुछ लाइने खिची हुई है दोनों साइड खिचनी है में आपके पास इस प्रकार के 20 होंगे या questions bank होंगे या जो भी है फ्रेंट्स उसकी सायता से आपको इसमें से एक questions या आपके टीचर ने जितने भी questions बोले हैं वो आपको write down करने हैं यह A4 size copy में ठीक है page में एक page में आए question या दो page में ठीक है फ्रेंट्स यह हमारे पास है एक subject से एक या दो question ही लिखे जाते हैं फिर अगले subject से लिखना आपको है ना ऐसे ही एक subject से साथ तीन या चार page भर जाएंगे तो इस हिसाब से यह भर जाएं तो इनको अलग रख दो फिर next में रख लो उस हिसाब से फ्रेंट्स आपके जितने भी subjects हैं सारे भर जाएंगे और उसके बाद friends आपको क्या करना है यह लेना है आपको फोर को सारे आप देखी सकते हैं ठीक है एक जैसा करके सही मिला कि और इस पर एक खाली पेज लगाना है इसकी उपर से यह एकदम without lining बाला ठीक है प्रेंट्स और इसको यहाँ पर फ्रेंट्स आपको क्या करना से step कर देना है एक यहां पर और एक यहां पर दो पिंचिक मसीन होती है जो stepler उससे step करने गाथ friends उसके बाद आपको यहां पर इस पर नाम लिख देना है college नाम लिख देना है और अपनी जो भी आप कर रहे हैं degree बो लिख देना है otherwise अगर ऐसा आपके में नहीं होता है तो friends आप एक ऐसे एक पर साइस का पेपल लें और computer पर जाकर प्रिंट करें और MS Word से वो प्रिंट निकल वा लें college का नाम लिखवा कर अपना नाम लिखवा कर और जिस भी subject का आपका assignment बनाने हैं ठीक है कोई problem नहीं तो friends इस हिसाब से आपने देखा हमारे वीडियो की साहता से कि मैंने आपको बताया कि आप assignment या CC किस हिसाब से बना सकते हैं आपको किन किन चीजों की ज़रुवत पढ़ती है ठीक है friends और साथी मैं आपको बताना चाहूंगा friends कि मैं आपने इस YouTube चैनल पर और भी कई प्रकार की वीडियोज डालता हूं जैसे कि funny वीडियोज, comedy वीडियोज, शाथी friends tech वीडियोज आप अगर यूटूबर हैं ये खुद या फिर आप यूटूबर बनना चाहते हैं यूटूब की साहता से पैसे कमाना चाहते हैं तो वो भी मैंने आपको बताया friends and friends साथी मैं एक teacher हूँ तो मैं English पढ़ाता हूं साथी गड़त भी पढ़ाता हूं तो friends मेरे इस चैनल पर गड़त के कुछ वीडियोज डले हुए हैं और English के भी वीडियोज डले हुए हैं grammar के spoken के तो अगर friends आप student है या आप किसी भी students को आपके घर में कोई students है small high school का 11th का तो friends और बच इस चैनल पर तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक कर दीजिए और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसे लगा थैंक्स पर वाचिंग एंड कीप स्माइलिंग कीप लाफिंग थैंक्यू